Hello everyone, मैं बुबेंद। Geography Old Paper Question Series में हम चाचा कर रहे हैं 2016 में यहाँ पर जो 6 Marker है उसकी जो प्रेशन पूछे गया थे उस दोराण 6 Marker रुके थे नए syllabus के according 5th Marker में हैं So, यहाँ पर मैं आपको दोनों प्रकार से इसको बताऊंगा कि कैसे इसको लिखा जा सकता है यानि कि 100 शब्दें और 50 शब्दों में कैसे लिख सकते हैं तो यह उतर तो मैंने फिलाल 100 में लिखा हैं और अंत मैं आपको बताऊंगा सही कि कौन सी चीज़े इसमें से काट कर आप इसे बहतर 50 शब्दों में लिख सकते हैं लेकिन इससे पहले आपके लिए यहां पर महकूम जानकारी कि हमारे MPPSC को लेकर इस्पेशल क्लासेश चल रही है जहां पर आपको इकोनोमी हिस्ट्री और जियोग्राफिकी डेली तीम क्लासेश हैं इसके अलाव हम आपको वहां पर PDF, notes और objective जो प्रश्न है वह अपता के एक लास्ट में इसके अलावा हर वीडियो के बाबने में इसके प्रश्न वह सारे उपलबते हैं डेमो वीडियो अवेलबल हैं आप जाकर जरूर देखेगा मात्र साथ सो रुपए पर मंत में एक बार आप डेमो वीडियो देखेंगे तो फिर आपको लगेगा कि quality बहतेग प्रश्न काफी अच्छा है और राश्टी राजमार्ग से MPPSC के प्री में बहुत सारी बार प्रश्न पूछे गए हैं तो यहां पर हाला कि प्री से तो हमें फिलाल मतलब नहीं है मेंच के साब से हैं और परीवहन इंफ्रास्ट्रक्चर में आता हैं काफी महत्पून शुर में फिलाल इसके लिए माफी चाहूंगा लेकिन जो मैं बोल रहा हूं उसके तहट आप इसे बहतर समझ पाएंगे तो मद्री प्रश्ट में जो सडव इस सारे कोई जादा अच्छा नहीं है लेकिन कोई जादा बूरा भी नहीं है और राश्टी राजमार्ग जो देश में तोटल हैं उसका 6 प्रतिशन मद्री प्रश्ट में आता है और कुल 20 राश्टी राजमार्ग मद्री प्रश्ट से गुजरते हैं तो यहां पर हमेशा एक तरह आपको मेब जरूर बनाना है और मैं हमेशा से कहता आया हूं क्योंकि जब आप इसी इनोवेटिव चीज करते है तो परिक्षक की तरफ से आपको एक डेड़ या दो दो नंबर है वो एक्स्ट्रा मिल सकते हैं तो यह इनोवेटिव चीज आपको जरूर करना है जब भी मौका मिले उसको आपको बिल्कुल बनी छोड़ना है यहां पर मत्रश्ट का में इसके अलावा जो जो भी आपके ज राजमार्ग आपको बताना है मैंने इसमें कुछ ही बताया है क्योंकि जादा बताता तो हो सकता है कि जो दिखने चाहिए वह भी नहीं दिखते हैं तो इनोवेशन भी कुछ ऐसा हो ऐसा नहीं कि आप 20 के 20 बना देंगे तो फिर इतना बेकार लगेगा तो यहां पर जिसकी आप पर हम प्रमुख राष्टी राजमार्ग की तो प्रशने का ध्यान रखे आप प्रशने पूछा है कि प्रमुख राष्टी राजमार्ग और इसके अलावा इनका विकास में क्या युगदा है यह आप से पूछा है तो आपको फिर कुछ राष्टी राजमार्ग सीधे बताने हैं और फिर इसका विकास में क्या युगदा है वो आपको बताना नहीं आएगा तो NS3 के हम बात करें यहां पर तो सबसे पहले कुछ की बात करना है 200 की बात नहीं करना है तो NS3 जो है वह आगरा ग्वालेरश शीव पूरी इंदोर मुबई याने के अगरा से जो मुंबई जाता है वह ग्वालेरश पूरी इंदोर से ओकर गुजरता है और आपको पता भी होगा मद्यप्रदेश का सबसे बड़ा राष्टी राजमार मतलब लंबा राष्टी राजमार गए जो मद्यप्रदेश से गुजरता है इसके अलावा एने सेवन के हम बात करें तो वारा नसी, रिवा, सिवनी, कन्या गुमारी और इने सेवन अलाएकि असे एने प्रदेश का सबसे बड़ा राष्टी राजमार हमार ही जो इसके बाद में नेस्ट नागपूर अरहा यहां पर हमने बहुत अच्छे तरीके से कवर कर लिया है प्रमुक राष्टी राजमार को लेका अब रही बात विकास में महत्व तो एक सड़क का काफी ज्यादा योगदान होता है विकास में महत्व कि हम बात करेंगे तो सबसे पहला यह कि यह आधार्बु संड़शना का एक हिस्सा है इसमें मद्रिप्रदेश को पूरे भारतेम जिलों से जोड़ा है तो मैं एकोनोमी भी पढ़ा रहा हूं जहांपन मैंने भी बदाया आपको कि इंफ्रास्ट्रक्चर में इसका बहुत बढ़ा रोल होता है और जब आधार्बु संड़शना होती है तो एक किसान एक अच्छी सड़क के माध्यम से चाहें वो 200 किलोमेटर दूर उसकी मंडी ह अपनी फसल या जो भी उत्पाद है उसे बिना सड़क पहुंचा सकता है उचित दाम मिल सकते हैं और अगर यह ना हो तो आवागमन बहतर नहीं होगा और फिर किसान को उचित मुल्य नहीं मिल पाएगा हाला कि यह सिर्किसान के लिए काम नहीं करते हैं कोईला खदान से को सड़क होती हैं वह आस पास क्या करती है रोजगार भी जनरेट करती है क्योंकि बहुत सारी बार क्या होता है यहां पर कि जो धावे वग्यरा खुलते हैं दूसरा मद्रिपदेश के क्रशित पादक पूरे भारत में आसानी से पहुंच तो इन्हीं राश्टी राजमार्ग तो मुंबई दिल्ली का चाहे ट्रेंड का रूप हो चाहे इसके लाव भस या हाईवे का रूप हो मद्रिपदेश से इससे क्या होता है इसके अलावब जगे जगे जो इस्टोप होता है इससे बहुत सारे लोग अपनी रहेडी लगा सकते हैं और जब यह गुजरते हैं त यहां पर प्राप्त होता है तो यह रहा हमारा प्रश्न और यहां तक चीज़े आपको कि यहां पर यह वाला आप ना लिखे इसके बाद बना दे सिर्फ मेप और सिर्फ मेप बनाने के बाद में यहां पर डिपा बना के लिखते है कि मद्यपदेश से गुजरने वाले प्रमुक राष्टी राइदमार और एरो बना दे मेप की तरफ क्योंकि आपके पास इतने दो में यह लिख देना है तो सुवाइक सी बात फिर आपको अच्छे कासे यहां पर नंबर मिल जाएंगे चले सात्यू तो आशा करता हूं इस उत्तर के मादियम से मैं आपकी बहतर मदद जो हैं वो कर पाया हूंगा थोड़ा सा इशू आ गया है चलिए नेक्स प्रशन है जो नेक्स ट्रै के लिए है खेर तो यहां पर चीज़ा आपको क्लियर हो गई होगी और यह जो प्रशन है इसके मादियम से बहतर मदद मैं आपकी कर पाया हूंगा तो आप जो पूरी जियोग्राफिय और पेपर कोशन सिरीज है उससे जाकर जरू देखिएगा पुराने 2014 मैं आपको क्लियर करवा चुका है आज का वीडियो लेक्चर यहीं समापत होता है आप सभी का बहुत बहुत नहींवाद